नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
ईवीएम को लेकर गुरुवार को राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी प्रमुख शरद पवार के दिल्ली स्थित घर पर विपक्षी दलों की बैठक हुई, जिसके बाद कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह ने कहा कि देश के सभी विपक्षी दल ईवीएम से चुनाव कराने के खिलाफ है। इस मशीन में कई खामियां हैं। चुनाव आयोग पहले कहता था ये स्टैंड अलोन मशीन है, लेकिन अब वे मानते हैं कि ये स्टैंड अलोन मशीन नहीं है, क्योंकि इसमें उम्मीदवार का नाम और चुनाव चिन्ह इंटरनेट से डाला जाता है। बता दें कि स्टैंड अलोन एप्लीकेशन को ऑपरेट करने के लिए किसी अलग सॉफ्टवेयर की जरूरत नहीं होती है, यानी ईवीएम अगर स्टैंड अलोन नहीं है तो ये किसी दूसरे सॉफ्टवेयर से ऑपरेट हो सकता है। दिग्विजय ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ईवीएम की चिप पर भी सवाल उठाए। उन्होंने कहा, पहले चुनाव आयोग दावा करता था कि ईवीएम में यूज करने वाली चिप को एक बार ही प्रोग्राम किया जा सकता है, इसका दोबारा यूज नहीं किया जा सकता। लेकिन अब आयोग ने यह कबूल किया है कि ईवीएम की चिप मल्टी प्रोग्रामेबल है। रिमोट ईवीएम को लेकर चुनाव आयोग ने सर्वदलीय बैठक बुलाई थी। इसमें लगभग सभी विपक्षी दलों ने ईवीएम से चुनाव कराने पर असहमति जताई थी। आयोग प्रेजेंटेशन देना चाहता था, लेकिन विपक्षी दलों ने यह कहकर देखने से मना कर दिया कि देश में ईवीएम को लेकर संदेह है, चुनाव आयोग को हमारा संदेह दूर करना चाहिए। शरद पवार ने अपने दिल्ली स्थित घर पर सभी विपक्षी दलों के नेताओं को बुलाया था। कौन-कौन से विपक्षी नेता इस बैठक में शामिल हुए ये तो अभी साफ नहीं है, लेकिन mamtabanerjee की पार्टी तृणमूल कांग्रेस का कोई नेता इसमें शामिल नहीं हुआ। tmc ने पिछले हफ्ते ही कांग्रेस और भाजपा के खिलाफ नया मोर्चा बनाया है। इस मोर्चे में अभी सिर्फ समाजवादी पार्टी ही शामिल है। एनसीपी प्रमुख पवार ने इस बैठक के लिए विपक्षी दलों को लेटर लिखा था, जिसमें उन्होंने कहा था कि एक्सपर्ट का मानना है कि किसी भी चिप वाली मशीन को आसानी से हैक किया जा सकता है। हम इसे अनएथिकल एलिमेंट के जरिए बंधक बनाने नहीं दे सकते। हमें IT expert और क्रिप्टोग्राफर के विचारों को भी सुनना चाहिए। कुछ दिन पहले कांग्रेस ने भी ईवीएम पर सवाल उठाए थे। पार्टी की तरफ से कहा गया था कि ईवीएम को लेकर समान विचारधारा वाले दलों के साथ सहमति बनाई जाएगी। इसके बाद अगर चुनाव आयोग ने इस विषय पर जवाब नहीं दिया तो वो कोर्ट जाएगी। कांग्रेस ने ये बातें फरवरी में पार्टी के महाअधिवेशन में पारित राजनीतिक मामले में प्रस्ताव में कही थी। कांग्रेस ने प्रस्ताव में कहा था, 14 से अधिक मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों, कई प्रतिष्ठित एक्टिविस्ट और कंप्यूटर साइंटिस्ट ने इलेक्शन कमीशन से ईवीएम की प्रभावशालीता पर चिंता जताई है, लेकिन अभी तक कोई प्रतिक्रिया नहीं मिली है। पार्टी ने तो कहा था कि जब वोटर्स का चुनावी प्रक्रिया और निष्पक्षता खासकर ईवीएम से भरोसा उठ जाता है तो हमारा लोकतंत्र अंदर से खोखला हो जाता है।
ऐसे ही बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।